डीआरडीओ द्वारा विकसित कोविड की दवा को इमरजेंसी इस्तेमाल की मंजूरी मिल गई है। दावा किया जा रहा है कि यह दवा बेहद कारगर साबित हो सकती है। डीआरडीओ के मुताबिक टू डीऑक्सी डी ग्लूकोज यानी टू डीजी दवा अस्पताल में भर्ती मरीजों को जल्द ठीक होने में मदद करने के साथ-साथ ऑक्सीजन की निर्भरता को कम करती है। इस अभियान की सफलता के लिए Uttarakhand के पर्यटन मंत्री सतपाल महाराज ने केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह समेत अभियान से जुड़े सभी वैज्ञानिकों को फोन पर बधाई और शुभकामनाएं दी हैं। पर्यटन मंत्री सतपाल महाराज ने कहा कि ये दवा कोरोना वायरस के उपचार में कारगर सिद्ध होगी और हम सब मिलकर कोरोना को हराएंगे। हम जीतेंगे, महामारी हारेगी।
आज दूरभाष पर मेरी बातचीत भारत के रक्षा मंत्री माननीय राजनाथ सिंह जी से हुई। मैंने उन्हें बहुत बहुत बधाई दी, क्योंकि भारत सरकार के रक्षा मंत्रालय के अधीन रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन डीआरडीओ ने उसकी एक प्रयोगशाला Institute of Nuclear Medicine and Allied Sciences INMAS ने डॉक्टर रेड्डी लैब्स हैदराबाद से मिलकर एंटी कोविड नाइन्टीन दवा two deoxy D glucose two D G बनाई है। कोरोना की इस ओरल दवाई को डीजीसी ने मंजूरी दे दी है। मैंने माननीय रक्षा मंत्री जी को बहुत बहुत बधाई दी और उनके माध्यम से मैं सभी इस अभियान में जुड़े प्रतिभाशाली वैज्ञानिकों को, डॉक्टरों को बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूं कि उन्होंने कोरोना से लड़ने के लिए एक औषधि तैयार की है, टू डीजी औषधि बनाई है, जिससे कि हम संक्रमण को रोक सकेंगे और कोरोना से पीड़ित लोगों का इलाज कर सकेंगे। सभी से मेरा आग्रह है कि मास्क जरूर लगाएं, सोशल डिस्टेंसिंग जरूर रखें और सैनिटाइजेशन करते रहें। इसके साथ-साथ मैंने माननीय राजनाथ सिंह जी से आग्रह किया है कि O L F opto electronic factory जो हमारे Dehradun में है, वहां पर पहले नाइट्रोजन बनाई जाती थी, अब वो फैक्ट्री बंद पड़ी है, तो नाइट्रोजन की जगह हम ऑक्सीजन का उत्पादन कर सकते हैं और वहां से ऑक्सीजन की सप्लाई हो सकती है। माननीय रक्षा मंत्री जी ने मेरे इस विचार को स्वीकार किया और कहा कि इस पर हम विचार करेंगे। मैं समझता हूं कि और भी ऑक्सीजन का उत्पादन होगा और कोरोना की लड़ाई में हम लोग सब मिलकर के काम करेंगे।
सतपाल महाराज ने कोरोना के उपचार के लिए दून में ऑक्सीजन उत्पादन और ऑक्सीजन कंसंट्रेटर निर्माण के लिए अधिकारियों को निर्देश देने के लिए केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह को पत्र लिखा है, जिससे प्रदेश भर के लोगों को राहत मिल सके और कोरोना मरीजों का उपचार जल्द किया जा सके। सतपाल महाराज का कहना है कि Dehradun स्थित ऑप्टो इलेक्ट्रॉनिक फैक्ट्री में पहले नाइट्रोजन गैस का उत्पादन किया जाता था, लेकिन फिलहाल उत्पादन बंद है।
आज से श्री सिंह जी, जिससे हमने कोविड से लड़ने के लिए सबसे आग्रह किया।
ऐसे में संकट के इस समय में ओएलएफ में ऑक्सीजन का उत्पादन कर कोरोना मरीजों को आसानी से ऑक्सीजन उपलब्ध कराई जा सकती है। सतपाल महाराज ने ऑर्डिनेंस फैक्ट्री Dehradun में ऑक्सीजन कंसंट्रेटर का भी निर्माण किया जा सकता है। इसके लिए राजनाथ सिंह से मांग करते हुए कहा कि दून में जल्द ऑक्सीजन उत्पादन और ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर के निर्माण के लिए अधिकारियों को निर्देश दिया जाए। MI News.